Hello everyone, welcome to my channel Home Science Let's Crack It. Here I am Doctor Vandana Gupta और आज हम पढ़ेंगे एडल्ट्रेंट्स के बारे में, यानी कि मिलावटी पदार्थ कौन-कौन से जो कि खाद्य पदार्थों में मिलाए जाते हैं। तो इसके पहले हमने पढ़ा हुआ था कि एडल्ट्रेंट्स क्या होते हैं, इसकी डेफिनेशन देखी थी हमने, और इसके साथ साथ में हमने जो prevention of food adulteration act है उसके बारे में भी पढ़ा हुआ था, और इसका कारण क्या है, इसके टाइप्स क्या हैं, कितने प्रकार के एडल्ट्रेंट्स होते हैं, यानी कि जो फूड एडल्ट्रेशन होता है वो कितने टाइप्स के होते हैं, वो भी हमने डिस्कस किया हुआ था इसके पिछले वीडियो में। और उसके साथ साथ में उसमें उनका हानिकारक प्रभाव क्या क्या पड़ता है, यानी कि उनकी वजह से जो मिलावटी पदार्थ खाद्य पदार्थों में मिलाए जाते हैं उनकी वजह से कि हमारे शरीर पर क्या हानि होती है, कौन-कौन सी बीमारियां हो सकती हैं, कौन-कौन सी डिजीज हो सकती है, किस तरीके से वो हमें हार्म पहुंचाते हैं और उनका कारण क्या है। जो खाद्य पदार्थ मिल में मिलावटी पदार्थ मिलाए जाते हैं तो वो उनका कारण क्या है मिलाने का। तो ये सारी चीजें हमने डिस्कस की हुई थी। आज हम डिस्कस करेंगे कि भोज्य पदार्थ में जो मिलाए जाने वाले मिलावटी पदार्थ वो कौन-कौन से हैं। ठीक है, एडल्ट्रेंस के बारे में आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं। चलिए फिर देख लेते हैं कि कौन-कौन से एडल्ट्रेंस हैं। तो सबसे पहले जो सामान्य तौर पर मिलाए जाते हैं उसमें सबसे पहला है मिट्टी, रेत और कंकड़। ये आपके मिलावटी पदार्थ हैं जो कि आप जैसे कि अनाज हो गया, दाल है, मसाले हैं, उनमें जो है उनकी मात्रा को बढ़ाने के लिए ये मिलाए जाते हैं। अब इनका कुप्रभाव यानी कि इनका हानिकारक प्रभाव क्या हो सकता है, जैसे कि अब कंकड़ है तो कंकड़ से क्या होता है, कभी-कभी आप खाते समय आपको दांत की भी प्रॉब्लम हो सकती है, टूट भी सकता है, या फिर जो अगर उसमें मिट्टी मिलाई जा रही है या फिर रेत मिलाई जा रही है, अगर जो है वो अब जो चूंकि वो की साफ तो होगी नहीं बिल्कुल, तो वो जो संदूषित मिट्टी है उससे क्या हो सकता है कि फूड पॉइजनिंग की प्रॉब्लम हो सकती है। तो ये दिक्कतें हो सकती हैं। फिर दूसरा आता है कि केसारी दाल, जिसे कि हम खेसारी दाल बोलते हैं। इसको हमने पिछले वीडियो में बताया था आपको, इसकी वजह से कौन सी प्रॉब्लम होती है ये भी हमने डिस्कस की हुई थी। अब जो ये खेसारी दाल है या कहीं कहीं पर इसको केसरी दाल भी बोला जाता है, इसे जो है इस दाल की जो मिलावट होती है वो चने की दाल में और अरहर की दाल में की जाती है, और मुख्य रूप से इसकी जो मिलावट है वो अरहर की दाल में की जाती है। अब इसमें क्या होता है, मैंने पिछली बार बताया था आपको कि जो खेसारी दाल है इसमें BOAA ये नाम जो है BOAA नामक हानिकारक तत्व पाया जाता है खेसारी दाल में, जिसका कि फुल फॉर्म होता है beta N oxalyl amino L alanine. ये पिछले वीडियो में हमने बताया हुआ था, तो अगर आपने पिछला वीडियो नहीं देखा तो वो देख सकते हो, उसमें आपको इसका पूरा मैंने फुल फॉर्म बताया हुआ है।
ठीक है, तो ये खेसारी दाल में BOAA नामक हानिकारक तत्व पाया जाता है, जिसके कारण से Lethyrism नामक रोग हो जाता है। ये भी हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया हुआ था। तो इसकी वजह से Lethyrism नामक रोग हो जाता है, जो कि स्पेशली जो आपके शरीर के नीचे के अंग हैं उनको प्रभावित करता है, यानी कि मुख्य रूप से पैर को प्रभावित करता है। तो इसमें चलने में प्रॉब्लम होती है। तो ये आपका खेसारी दाल। फिर थर्ड जो Adulterants है वो है आपका चाक और टैल्क, टैल्कम पाउडर, आपने सुना ही होगा, ये टैल्क पाउडर, इस ये भी खाद्य पदार्थों में मिलाए जाते हैं, ये भी Adulterants में आते हैं। जैसे कि अब जैसे चौक है या फिर टेलकम जो पाउडर है, तो इनको क्या करते हैं, जैसे जो आटा है, गेहूं का आटा है, इनमें मिला दिया जाता है। और ये क्या करते हैं, जब आप इनको खाते हो तो इनसे जो हमारा पाचन संस्थान है, यानी कि जो हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम है, उस पर ही बहुत ही बुरा बुरा प्रभाव डालते हैं ये। तो इस वजह से ये हमारे डाइजेस्टिव सिस्टम को प्रभावित करते हैं। उसके बाद में नेक्स्ट आ जाता है खनिज तेल, ये भी हमने डिस्कस किया हुआ था, चलिए फिर से देख लेते हैं। फिर आ जाता है खनिज तेल यानी कि मिनरल ऑयल। इसकी मिलावट खाने के तेल में की जाती है और दाल है, काली मिर्च है, इनको जो है फंगस से बचाने के लिए, क्योंकि क्या होते हैं कि इनमें मॉइस्चर की वजह से फंगस लगने लगते हैं, फफूंदी लगने लगती है, जिसे हिंदी में बोलते हैं फफूंदी, तो वो लगने लगती है, दालों पर है, काली मिर्च पर है, तो उनको फफूंदी से बचाने के लिए क्या करते हैं, खनिज तेल की पॉलिश कर दी जाती है उसके ऊपर। और ये खनिज तेल विटामिन और कैरोटीन के अवशोषण को यानी कि उनके एब्जॉर्प्शन को रोकता है। जो भी हम मिनरल ले रहे हैं खाद्य पदार्थों से, तो वो क्या करेगा कि जो है जो हमें मिनरल मिल रहे हैं या फिर जो हमें विटामिन्स मिल रहे हैं, कैरोटीन जो कि आपका ये भी विटामिन है, तो विटामिन्स है स्पेशली जो कैरोटीन है उसके एब्जॉर्प्शन को, उसके अवशोषण को ये रोकता है खनिज तेल। तो इस वजह से ये हमारे लिए इस तरीके से ये हानिकारक होता है। तो ये पॉलिशिंग के लिए भी यूज किया जाता है और खाने के तेल में इसकी मिलावट भी की जाती है। तो दोनों तरीके से ये हमारे लिए हानिकारक होता है। फिर फिफ्थ नंबर पर है आर्जिमन के बीज। आर्जिमन के बीज, अब ये जो आर्जिमन के बीज हैं ये क्या है, ये बीज सरसों के बीज में मिलाए जाते हैं। इनका जो एडल्ट्रेशन किया जाता है किसमें किया जाता है, सरसों के बीज में किया जाता है। अब ये जो आर्जिमन की मिलावट होने पर इससे क्या रोग हो जाता है, Dropsy नामक रोग हो जाता है। ये भी हमने पिछले वीडियो में डिस्कस किया था। इसकी वजह से Dropsy नामक रोग हो जाता है, ये सरसों के बीज में मिलाए जाते हैं इनकी वजह से। ओके, फिर नेक्स्ट आ जाता है पानी।
पानी, अब पानी भी जो है आपका मिलावट करने के लिए यूज किया, जैसे किसमें दूध हो गया, दही हो गया, तो इनकी मात्रा को बढ़ाने के लिए पानी की मिलावट की जाती है। फिर नेक्स्ट है कि सस्ते एवं बेकार बीज, सस्ते एवं बेकार बीज, इनसे भी खाद्य पदार्थों में मिलावट की जाती है। स्पेशली उनकी मात्रा को बढ़ाने के लिए क्या करते हैं, मात्रा कम है तो इनकी मिलावट कर दी जाती है, जिससे उनकी मात्रा बढ़ जाती है और मात्रा बढ़ने से क्या होता है, उनको फायदा मिलता है, क्योंकि वो पैसे तो पूरे लेते हैं कंज्यूमर से। तो इस तरीके से जो है ये मिलावट करते हैं। अब ये जो सस्ते और बेकार बीज किसमें किसमें मिलाए जाते हैं, जैसे कि जीरे में, जीरे में जो है घास के बीज मिलाए जाते हैं, काली मिर्च में पपीते के बीज मिला दिए जाते हैं, कॉफी या फिर कोको में क्या करते हैं, भुने हुए इमली के बीज मिला दिए जाते हैं। तो इस तरीके से जो सस्ते और बेकार बीज हैं उनकी मिलावट जो है, जो भी महँगे मसाले हैं, खाद्य पदार्थ हैं, उनमें मिला करके मिलावट की जाती है। फिर नेक्स्ट आता है पेड़ की छाल एवं पत्तियां, इनको भी खाद्य पदार्थों में मिलाया जाता है, पेड़ की छाल और पत्तियों को। अच्छा, इनकी जो ये मिलावट की जा रही है तो इनकी टेस्टिंग कैसे की जाती है वो भी आज हम पढ़ेंगे, यानी कि इनको किस तरीके से आप जान सकते हो, इनका परीक्षण कैसे कर सकते हो कि कोई भी खाद्य पदार्थ वो मिलावटी है या फिर नहीं है, तो वो भी अभी आगे हम डिस्कस करेंगे। और इसके साथ साथ में ये जो मिलावट की जा रही है उनसे कौन-कौन सी बीमारी हो रही है, स्पेशली किस अंग को वो प्रभावित कर रहे हैं, वो भी अभी हम देखेंगे चार्ट के माध्यम से। तो पेड़ की छाल और पत्तियों की भी मिलावट की जाती है, जैसे कि दालचीनी, आप जानते ही हो ये घरों में मसालों में यूज किया जाता है। तो दालचीनी में क्या करते हैं, किसी भी पेड़ की छाल मिला दी जाती है। दालचीनी जो है वो पेड़ की छाल के जैसे ही होती है, ठीक है, उसी के सिमिलर होती है। तो क्या करते हैं, इसमें किसी भी पेड़ की छाल मिला दी जाती है। और जो अच्छी चाय होती है उसमें क्या करते हैं, पुरानी पत्ती को सुखा करके वो मिला दिया जाता है। इससे क्या होता है, उनका उनकी मात्रा वो बढ़ जाती है। और नारियल के जो बाल होते हैं उनको क्या किया जाता है, रंग करके कलर कर दिया जाता है और उनको कलर करके केसर में मिलावट कर दी जाती है। तो केसर क्योंकि बहुत ज्यादा कॉस्टली आता है मार्केट में, इस वजह से उनको जो है और ज्यादा पैसा कमाने के लिए जो विक्रेता होते हैं वो क्या करते हैं, उनमें नारियल के बालों को कलर कर लेते हैं केसर के कलर का, और फिर जो है केसर में उनको मिला दी जाती है। इससे क्या होता है, कंज्यूमर जो है उसको पता भी नहीं चल पाता है और जो है उनको फायदा भी हो जाता है। फिर इसके बाद में नेक्स्ट आ जाता है मैदा, अखरोट, टैपियोका, जिसे कि कसावा बोलते हैं। मैदा, अखरोट, टैपियोका, इंग्लिश में इसको कहते हैं कसावा।
अब ये जो मैदा, अखरोट है और टैपियोका, इसको क्या करते हैं, इसको दूध में खोआ है, खोया जो आता है दूध से बनता है, खोया है, बर्फी है एवं आइसक्रीम, इसमें इसकी मिलावट की जाती है। ओके, मैदा आपने देखा होगा अक्सर क्या होता है, जब आपका कोई भी फेस्टिवल होता है उस टाइम पर, चूंकि उस टाइम पर क्या होता है, दूध की अधिक जरूरत पड़ती है, खोए की अधिक जरूरत पड़ती है और मिठाइयाँ भी उनकी भी जरूरत पड़ती है, तो इसमें क्या करते हैं, मैदा है, अखरोट है या फिर कसावा है, इनको मिला दिया जाता है। आइसक्रीम में भी इनकी मिलावट की जाती है। इसके बाद में आ, कुछ वर्जित रंग हैं, यानी कि जो कि प्रोहिबिटेड रंग हैं, उनको भी मिलाया जाता है, जिससे कि खाद्य पदार्थ है उनको अट्रैक्टिव बनाया जा सके, जिससे कि वो लोगों का आकर्षण का केंद्र बन सके। जैसे कि आइसक्रीम है, मिठाई और सब्जियां हैं, दाल हैं, मसाले हैं, उनको आकर्षक बनाने के लिए, अट्रैक्टिव बनाने के लिए उसमें लेड क्रोमेट है, मेटालिन येलो है, ये जो है कलर होते हैं, ठीक है, जो कि प्रोहिबिटेड होते हैं या फिर इनकी जो है एक लिमिटेड मात्रा बता गवर्नमेंट के द्वारा दी गई है कि हाँ उतना ही मिलाना होता है, उससे अधिक नहीं मिलाना होता है, क्योंकि उससे ज़्यादा अगर आप मिलाते हो तो ये हमारे लिए हानिकारक होता है। तो और कई सारे रंग हैं जिनको कि गवर्नमेंट के द्वारा बिल्कुल ही प्रतिबंधित कर दिया गया है। तो क्या करते हैं, अगर अब इनको जितना भी या तो बिल्कुल भी नहीं मिलाना चाहिए, तो जिन पर प्रतिबंध लगाया गया है जिन रंगों पर, अगर उनको मिला दिया जाता है तो वो हमारे लिए हानिकारक होंगे, क्योंकि कोई ना कोई रीजन होगा तभी उसको गवर्नमेंट के द्वारा प्रतिबंधित किया गया है, ठीक है, क्योंकि वो हार्मफुल होते हैं। और कुछ ऐसे हैं जिनका कि एक लिमिट बताया गया है कि उनका बहुत अधिक प्रयोग अगर किया जाएगा तो वो हार्मफुल होंगे। अगर उनका एक जो लिमिटेड मात्रा में अगर उनका यूज किया जा रहा है then वो हमारे लिए हार्मफुल नहीं होंगे। तो वैसे ही रेड क्रोमेट और मेटालिन येलो है, अगर इनका अधिक प्रयोग किया जाता है खाद्य पदार्थों में तब ये जो है कैंसर की संभावना हो सकती है, यानी कि ये कैंसर कॉज कर सकते हैं इनकी वजह से, जो वर्जित रंग हैं। ओके, उसके बाद में आ जाता है इसे घुन लगा अनाज है, दालें हैं, ये भी आपके मिलावटी पदार्थ में ही आ जाते हैं। घुन लगा अनाज और दाल, ये भी आपकी मिलावटी पदार्थ में ही आ जाते हैं। अब जैसे अच्छे अनाज और दाल है, उनमें क्या करते हैं, जो घुन लगी दाल है और अनाज है उनको मिला दिया जाता है। इससे क्या होता है, उनको उसी मूल्य में वो बिक जाते हैं और बेवकूफ कौन बनता है, वो है आपका कंज्यूमर बनता है। अगर उसने ध्यान नहीं दिया तो वो खरीद लेता है और वो बेवकूफ बन जाता है। तो इसी वजह से जब भी आप कोई भी सामान खरीदने जाओ तो उसको बहुत ही जांच परख के वो सामान खरीदना चाहिए, ठीक है। फिर आता है नेक्स्ट एल्युमिनियम वर्क।
एल्यूमिनियम वर्क। अब ये स्पेशली किसमें यूज किया जाता है? मिठाइयों में यूज किया जाता है। मिठाइयों में क्या करते हैं, मिठाइयों में आपने देखा होगा चांदी का वर्क लगाया जाता है। तो इसमें क्या करते हैं, चांदी के वर्क की जगह पर एल्युमिनियम के वर्क का प्रयोग किया जाता है और ये जो है आपका, आप ये भी आपके डाइजेस्टिव सिस्टम को प्रभावित करता है, तो ये भी हानिकारक होता है। फिर इसके अलावा जब खाद्य पदार्थों की पैकेजिंग की जाती है, खाद्य पदार्थों की पैकिंग जब की जाती है तो पैकिंग के लिए क्या करते हैं, यानी कि जो पैकिंग की जा रही है अगर वो भी अच्छी क्वालिटी का नहीं होगा, अच्छे पदार्थ से नहीं बना होगा, मटेरियल से, तब भी वो आपके जो खाद्य पदार्थ जिसमें वो पैक, जो भी खाद्य पदार्थ उस पैकेट में रखे जा रहे हैं, पैक किए जा रहे हैं, तो वो उनको प्रभावित करेंगे, उनको हानिकारक यानी कि आप उनको खराब कर सकते हैं। तो क्या करते हैं, पैकिंग के लिए सस्ते पदार्थ का यूज किया जाता है, जैसे कि क्या करते हैं, पीवीसी, जो पीवीसी इसे बोलते हैं पॉली विनाइल क्लोराइड। ओके, ये पीवीसी का फुल फॉर्म है पॉलीविनाइल क्लोराइड। तो क्या करते हैं, ये सस्ता होता है, इसको पैकिंग के लिए इस पीवीसी का प्रयोग किया जाता है। पीवीसी प्लास्टिक होता है एक, इसका प्रयोग किया जाता है, जो कि अम्लयुक्त एवं वसायुक्त जो खाद्य पदार्थ होते हैं उनके साथ क्या करता है, रासायनिक क्रिया करके उन्हें पॉइजनस बना देता है, विषाक्त बना देता है, जो कि हमारे लिए, हमारे शरीर के लिए बहुत ही हार्मफुल होता है। तो ये भी ध्यान देना चाहिए कि जब भी आप कोई भी मटेरियल खरीद रहे हो तो उसकी पैकिंग भी, पैकिंग पर भी बहुत ही ध्यान देना जरूरी होता है। अब इसके बाद में आ जाता है जो लास्ट है, वो है लोहे का चूरा। इससे भी मिलावट की जाती है खाद्य पदार्थों में। अब लोहे का चूरा किसमें मिलाया जाता है, सूजी है और चाय की पत्ती का वजन बढ़ाने के लिए, क्योंकि ये हैवी होता है तो जो सूजी है या जिसे कि रवा भी बोलते हैं, तो सूजी और चाय की पत्ती का वजन बढ़ाने के लिए उसमें क्या करते हैं, लोहे के चूरे का प्रयोग किया जाता है। इससे क्या होता है, उसका वजन बढ़ जाता है और उन्हें अच्छे पैसे मिल जाते हैं। तो ये कुछ आपके Adulterants थे, यानी कि मिलावटी पदार्थ थे जो कि खाद्य पदार्थों में मिलाए जाते हैं। तो ये आपको पता होना चाहिए कि कौन-कौन से जो है मिलावटी पदार्थ हैं। अब चलिए यहाँ पर हम आपको चार्ट के माध्यम से दिखा देते हैं।
यहाँ पर खाद्य पदार्थ हैं, खाद्य सामग्री दी गई है और मिलावटी तत्व दिए गए हैं और उसके साथ साथ में उनका शरीर पर क्या दुष्प्रभाव पड़ता है वो भी यहाँ पर बताया गया है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, जैसे कि अब खाद्यान्न है, दालें हैं, गुड़ है, मसाले, तो उसमें क्या है, मिलावटी तत्व, कंकड़, पत्थर, मिट्टी, रेत है, बुरादा मिला दिया जाता है। और बीमारियाँ आपकी जो पेट से संबंधित बीमारियाँ यानी कि डाइजेस्टिव सिस्टम से संबंधित जो बीमारियाँ हैं वो कॉज करती हैं। इसके बाद में आ, देख सकते हो आप सरसों का तेल है, सरसों के तेल में आर्जीमन ऑयल जो कि हम बता चुके हैं, ये किसको प्रभावित करता है, तो ये आपके आंखों की रोशनी है, आंखों की रोशनी चली जा सकती है इससे। हृदय संबंधी रोग यानी कि एपिडेमिक Dropsy, इसमें क्या होता है, अनियंत्रित ज्वर व आहार तंत्र प्रभावित होता है, तो Dropsy हो जाता है। चना है, अरहर दाल है, बेसन है, इनमें क्या करते हैं, जो दाल होते हैं इनमें खेसरी दाल, जिससे कि हमने बताया कि इसमें क्या होता है, Lethyrism नामक बीमारी हो जाती है, जिसमें क्या होता है, लकवा व कुष्ठ रोग का प्रॉब्लम हो जाता है और ये लथाइरस रोग हो जाता है इससे, जो कि स्पेशली आपके पैरों को प्रभावित करता है। फिर आता है बेसन है, हल्दी, ठीक है, इसमें क्या करते हैं, पीला रंग मिलाया जाता है, क्योंकि बेसन पीला होता है, हल्दी भी पीली होती है, तो इसमें क्या होता है, मेटालिन येलो कलर मिला दिया जाता है, जो कि आपके प्रजनन तंत्र यानी कि रिप्रोडक्टिव सिस्टम को प्रभावित करता है, डाइजेस्टिव सिस्टम को प्रभावित करता है, आपके लिवर को, किडनी को, इन सभी को प्रभावित करता है। तो ये इस तरीके से हमें हानि पहुंचाता है। फिर बादाम का तेल है, इसमें मिनरल ऑयल यानी खनिज तेल मिला दिया जाता है, जिससे कि लिवर से संबंधित और कैंसर की प्रॉब्लम हो सकती है। अब चूंकि जो बादाम का तेल होता है कॉस्टली होता है, क्योंकि आप जितने भी ड्राई फ्रूट्स हैं वो कॉस्टली होते हैं और जो उनके तेल हैं वो भी कॉस्टली होंगे, तो क्या करते हैं उनसे अधिक से अधिक पैसा कमाने के चक्कर में क्या करते हैं, जो भी विक्रेता होते हैं वो कंज्यूमर को बेवकूफ़ बना बना करके उनमें जो है मिनरल तेल मिला करके जो है बेचते हैं, उनको तो पैसे मिल जाते हैं, लेकिन जो कंज्यूमर उनको कंज्यूम कर रहा है उनमें ये सारी प्रॉब्लम आ सकती है। और समस्त भोज्य पदार्थ उसमें क्या होता है, कीटनाशक अवयव मिला दिया जाए, उसमें शरीर के प्रमुख अंग जो है वो निष्क्रिय हो सकते हैं और फूड पॉइजनिंग की प्रॉब्लम हो सकती है। दाल में जैसा कि हमने बताया टेलकम पाउडर मिला सकते हैं, एस्बेस्टस पाउडर भी मिलाया जाता है, ये भी पाचन तंत्र को प्रभावित करता है और आपकी किडनी को, स्पेशली जो गुर्दे की पथरी है वो होने के चांस हो सकते हैं इसकी वजह से। फिर आप देख सकते हो कि लाल मिर्च है, उसमें रोडामाइन बी, ओके, ये भी आपका एक कलर है, ये भी मिलाया जाता है लाल मिर्च में क्योंकि वो रेड कलर का होता है, तो रोडामाइन बी जो है ये रेड कलर में होता है, तो इसको कलर देने के लिए और अट्रैक्टिव बनाने के लिए आप, आप प्रेजेंट टाइम पर जितने भी लाल मिर्च आते हैं तो उसमें आप देखे होंगे कि वो बहुत ही रेडिश कलर होते हैं, जबकि आप अगर आप अपने घर में अगर मिर्च पाउडर तैयार करो देन आपको वो कलर नहीं मिलेगा, तो कहीं ना कहीं उसमें कलर मिलाया जाता है। अब लेकिन ये डिपेंड करता है कि वो किस लिमिट में मिलाते हैं। तो ये जो रोडामाइन बी है तो ये भी हानिकारक होता है, इससे लिवर है, किडनी है, स्प्लीन है, ये हमारी प्रभावित होती है।
तो ये भी हानिकारक होता है। हल्दी में लेड क्रोमेट भी मिलाया जाता है, सिंदूर जिसे कहते हैं। इससे अनीमिया हो सकता है, अंधापन है, गर्भपात की प्रॉब्लम हो सकती है। और जो पेय पदार्थ है उसमें कलर हैं, यानी कि जो कि प्रोहिबिटेड हैं वो कलर हैं, रंजक ये मिला दिए जाते हैं, पिगमेंट्स, ये भी लीवर को प्रभावित करते हैं और आपकी जो है अनीमिया भी हो सकता है, कैंसर भी कॉज कर सकता है। यानी आप यहाँ पर देख रहे हो कि लगभग लगभग जितने भी जो मिलावटी पदार्थ मिलाए जा रहे हैं उनसे क्या हो रहा है, स्पेशली हमारा लिवर प्रभावित होता है, क्योंकि वो हमारे डाइजेशन को प्रभावित करता है। हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम और लिवर ये स्पेशली प्रभावित हो रहा है। और भी हैं, किडनी भी है, कैंसर भी हो रहा है, आंखें भी हमारी प्रभावित हो रही हैं, बट स्पेशली हमारा जो डाइजेस्टिव सिस्टम है वो प्रभावित हो रहा है। और एल्युमिनियम वर्क ये हमने बताया था, पेट संबंधित प्रॉब्लम हो जाती है। और चाय पत्ती और कॉफी में लौह चूर्ण मिला दिया जाता है, कलर मिलाया जाता है, जिससे भी डाइजेस्टिव प्रॉब्लम हो जाती है। ओके, अब ये तो हो गया, ये हमने फटाफट देख लिया है। अब जो भोज्य पदार्थों में आप मिश्रण की जांच कैसे करेंगे ये देख लेते हैं, सारा नहीं देखेंगे फिलहाल, यहाँ पर हमारे पास तो पूरी लिस्ट है, ठीक है, पूरा टेबल है। तो ये मैं आपको टेलीग्राम चैनल पर, जो हमारा चैनल है home science let's crack it के नाम से है, अगर आपने ज्वाइन नहीं किया है तो उसका लिंक, जो टेलीग्राम चैनल का लिंक है, मैं हर वीडियो में आपके जो है वो टेलीग्राम चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देती हूँ। तो अगर आपने टेलीग्राम चैनल मेरा ज्वाइन नहीं किया है तो आप ज्वाइन कर लो, home science let's crack it के नाम से है टेलीग्राम चैनल, और उसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। तो वहां पर मैं ये जो ये वाला पीडीएफ है ये डाल दूंगी, तो वहां पर आपको सारी टेबल मिल जाएगी। तो वहां से आप इसको डिटेल में आराम से इसका प्रिंट निकाल करके और नोट डाउन करके जैसे भी चाहो आप इसको पढ़ सकते हो, क्योंकि यहाँ पर बहुत टेबल में बहुत सारी चीजें दी हुई हैं। हर एक चीज मैं यहाँ पर नहीं बताऊंगी आपको, बस कुछ जो इंपॉर्टेंट है वो मैं यहाँ पर आपके साथ में डिस्कस कर लेती हूँ। ओके, पूरा डिटेल में आपको पढ़ना है तो आप टेलीग्राम चैनल पर जाकर के वहां से आप देख सकते हो। तो देखिए, दूध में क्या करते हैं, पानी मिलाया जाता है, क्या क्या मिलावटी तत्व उसमें मिलाए जाते हैं, पानी है, स्टार्च है, वॉशिंग पाउडर है और यूरिया है। अब अगर जो दूध में पानी की मिलावट की अगर जांच करनी है तो लैक्टोमीटर का यूज किया जाता है। ये तो आपका मशीन हो गया। अच्छा, ये भी एग्जाम में पूछा गया कई बार कि जो दूध में पानी की अगर जांच करने के लिए किस यंत्र का प्रयोग किया जाता है, किस इंस्ट्रूमेंट का प्रयोग किया जाता है, तो इसके लिए आपके दूध की जांच के लिए उसमें लैक्टोमीटर के द्वारा इसकी जांच की जाती है। और इसकी जो रीडिंग होती है वो 28 से 34 होनी चाहिए। अगर रीडिंग 28 से कम आ रही है तो पानी की मिलावट प्रमाणित हो, यानी कि वो प्रूफ हो जाता है कि आपका जो पानी है उसमें मिलाया गया है। ठीक है, अगर रीडिंग जो इसमें दी गई अट्ठाईस से चौंतीस अगर इससे कम होती है तो।
अब इसके अलावा आप अगर घर पर अपनी जांच कर, अगर लैक्टोमीटर है then तो बेस्ट है, आप उसे जांच कर सकते हो, अदरवाइज करवा सकते हो। लेकिन अगर आपको घर पर करनी है तो इसमें क्या कर सकते हो, दूध की एक बूंद को पॉलिश की जो ऊर्ध्वाधर यानी कि जो हॉरिजॉन्टल जो भी बेस है वहां पर आप रखने से क्या करता है, जो शुद्ध दूध होता है, प्योर होता है, वो बहुत धीरे से बहता है पर एक सफेद निशान छोड़ जाता है। जबकि अगर उसमें पानी मिक्स है, मतलब मिला हुआ है, मिलावट की गई है पानी की, तो क्या होगा, दूध बिना निशान छोड़े वो बह जाएगा। तो इससे आपको पता चल जाएगा कि पानी मिला हुआ दूध है या फिर नहीं है, ठीक है। और जो मिलावट करने वाले लैक्टोमीटर की रीडिंग बढ़ाने के लिए दूध में चीनी, स्टार्च आदि मिला दिए जाते हैं। यानी कि जैसा कि हमने बताया कि इसमें 28 से 34 तक रीडिंग होती है, अगर 28 से कम रीडिंग आ गई तब आप पता चल जाता है कि हाँ दूध में पानी मिलाया गया है। लेकिन अब इसमें भी जो है, जो आपके विक्रेता हैं जो बेच रहे हैं, तो वो भी इसमें दिमाग अपना जुगाड़ लगा लेते हैं। अब देख रहे हो आप किस तरीके से कर सकते हैं वो, कि अब आप तो रीडिंग देख करके समझ जाओगे कि हाँ अगर रीडिंग सही आ रही है, अधिक आ रही है, तो इसका मतलब वो सही है। लेकिन ये भी क्या कर रहे हैं, लैक्टोमीटर की रीडिंग बढ़ाने के लिए दूध में चीनी मिला रहे हैं, स्टार्च मिला दे रहे हैं। इससे क्या होगा कि जो है लैक्टोमीटर की रीडिंग बढ़ जाएगी और आपको पता भी नहीं चलेगा कि ये दूध मिलावटी है। इसकी जांच के लिए आपको क्या करना है, दूध में आयोडीन मिला करके गर्म करें, ठीक है। यदि दूध का रंग नीला हो जाता है तो इसका मतलब है कि दूध में स्टार्च है, मिलाया गया है। तो इस तरीके से आप जांच कर सकते हो आयोडीन मिला करके, ठीक है। इससे भी क्वेश्चन आया हुआ है, ये भी एग्जाम में पूछा जा चुका है कि दूध में जो आयोडीन की जांच की, जब दूध में आयोडीन मिलाया जाता है तो दूध का कलर जो है वो कैसा हो जाता है, ठीक है। या फिर दूध में स्टार्च की उपस्थिति को जानने के लिए क्या चीज मिलाया जाता है, तो ये भी आप नोट डाउन कर सकते हो कि दूध में आयोडीन मिलाकर के जांच की जाती है। और ये किस लिए की जाती है, अगर उसमें स्टार्च देखना है हमें कि स्टार्च है या फिर नहीं है। और जब अगर दूध का रंग अगर नीला हो जाता है तो इससे पता चल जाता है कि दूध में स्टार्च मिक्स किया गया है, ओके। और इसके अलावा एक और जांच है यूरिया की पहचान के लिए, अगर दूध में यूरिया मिलाया गया है तो एक परीक्षण ट्यूब जो टेस्ट ट्यूब होता है उसमें 5 एम एम का दूध में दो बूंद ब्रोमोथाइमोल या फिर अल्कोहल मिलाया जाता है और 10 मिनट बाद अगर नीले रंग, नीला रंग डेवलप हो गया है तो इसका मतलब है कि उसमें यूरिया है, ठीक है। तो ये, ये तो फिलहाल आपका लेबोरेटरी के लिए है कि आप प्रयोगशाला में ये चीज़ कर सकते हो या फिर अगर घर में ये चीज़ें उपलब्ध हैं तब की जा सकती है।
ओके, तो इस तरीके से तो ये आपको पता होना चाहिए, आप फिलहाल जांच कर पाओ या फिर ना कर पाओ, लेकिन ये एग्जाम में पूछा जाता है कि किस तरीके से जांच की जाती है, क्या चीज मिलाई जाती है, या फिर जैसे यहाँ पर है यूरिया की पहचान के लिए ब्रोमोथाइमोल या फिर अल्कोहल मिलाया जाता है, तो ये आपको पता होना चाहिए क्योंकि ये भी एग्जाम में पूछ लिए जाते हैं। ओके, चलिए अब आते हैं, आ, ये हो गया। फिर सरसों के बीज में जो ऑर्जिमन मिलाया जाता है तो उसकी उसकी के जांच कैसे होगी? जो ऑर्जिमन बीज होता है उसकी सतह खुरदरी होती है और सरसों के बीज को दबाने से क्या होगा, वो अंदर से पीले रंग का होता है, जबकि जो ऑर्जिमन बीज होता है उसका रंग अंदर से सफेद होता है। तो इस तरीके से आप आसानी से बिना किसी लेबोरेटरी के, बिना किसी जो है केमिकल के आप इसकी जांच कर सकते हो घर पर। और सरसों के तेल में जो ऑर्जिमन बीज मिलाया जाता है उसमें क्या कर सकते हो, नमूने में इसके लिए आपको सांद्र जो कंसंट्रेटेड नाइट्रिक अम्ल है वो मिला करके जांच करनी पड़ेगी। तो नमूने में आप जो है कंसंट्रेटेड नाइट्रिक अम्ल मिलाओ, उसके बाद में उसको थोड़ा सा हिलाना होता है, फिर थोड़ी देर बाद में जो एसिड की परत में लाल भूरे रंग की परत अगर दिखाई देती है तो इसका मतलब है कि ऑर्जिमन उसमें उपस्थित है। तो फिलहाल इसके लिए भी आपको जो है केमिकल की जरूरत पड़ेगी, बट आपको ये पता होना चाहिए कि इसमें जो सरसों के तेल में आर्जिमन बीज का किस तरीके से परीक्षण किया जाता है, तो उसके लिए किस केमिकल का यूज किया जाता है, तो ये आपको नोट डाउन करना पड़ेगा कि इसमें कंसंट्रेटेड नाइट्रिक अम्ल मिलाया जाता है। अब और आइसक्रीम में अगर वॉशिंग पाउडर हमें देखना है, क्योंकि इसमें वॉशिंग पाउडर मिलाया जाता है, तो आइसक्रीम में नींबू के रस की कुछ बूंदें डालने से क्या होगा, बुलबुले बनने पर वॉशिंग पाउडर की मौजूदगी का पता चला चल सकता है। ठीक है, तो ये तो आप आराम आराम से कर सकते हो। अगर आइसक्रीम में आपको थोड़ा सा भी डाउट लग रहा है कि उसमें वॉशिंग पाउडर मिलाया गया है, then आप जो है नींबू के रस उसमें कुछ बूंदे डालो, अगर बुलबुले निकल रहे हैं तो इसका मतलब कि उसमें वॉशिंग पाउडर मिलाया गया है। तो ये आप आसानी से कर सकते हो, अपने घर पर कर सकते हो, कहीं जाने की आपको जरूरत नहीं है और ना ही किसी केमिकल की जरूरत है। और जो चांदी की वर्क की अगर जांच करनी है कि उसमें एल्युमिनियम का वर्क मिलाया तो नहीं गया है, तो इसके लिए क्या करते हैं, चांदी के वर्क को अगर आप जलाओगे तो वो छोटी गेंद के रूप में परिवर्तित हो जाता है जलने पर, जबकि जो मिलावट वाली चांदी है यानी कि जो एल्युमिनियम वर्क है उसको जलाने के बाद क्या होगा, गहरे ग्रे रंग का अवशेष बच जाता है, यानी कि वो छोटी गेंद के रूप में परिवर्तित नहीं होगा। तो इस तरीके से आप जान सकते हो कि चांदी का जो वर्क है उसमें चांदी का वर्क है या फिर एल्युमिनियम का वर्क है। ओके, और जो चाय पत्ती को सफेद रंग के कागज पर रगड़ने से कृत्रिम रंग कागज पर आ जाता है, तो उससे भी आप कलर की पहचान कर सकते हो। और जो चाय पत्ती में लोहे का चूरा मिलाया जाता है, तो चाय पत्ती के नमूने के ऊपर से चुंबक अगर आप आ, जो है चुंबक उसके सामने मूवमेंट करोगे तो क्या होता है, लोहा है चूंकि, तो वो चुंबक के प्रति आकर्षित होता है, उस पर चिपक जाता है। तो ये बहुत ही बेस्ट तरीका है, आप इसकी जांच कर सकते हो बहुत ही आसानी से। ठीक है, चलिए तो हम और कुछ भी देख लेते हैं थोड़ा सा। हाँ ये देखिए अब लाल मिर्च पाउडर है तो इसमें क्या होता है, ईंट पाउडर, चूंकि वो भी रेड कलर का होता है, और रंग, ये चीजें मिलाई जाती हैं। तो अगर ईंट पाउडर की आपको जांच करनी है तो उसके लिए नमूने को पानी में डालने से क्या होगा, जो ईंट पाउडर होगा वो पानी के तले में जमा हो जाएगा, क्योंकि वो हैवी होगा तो वो नीचे जम जाएगा, तो इससे आप जांच कर सकते हो। और अगर रंग की जांच करनी है तो एक चम्मच मिर्च पाउडर को पानी भरे ग्लास में आप डालो और पानी अगर रंगीन हो जाता है तो मिर्च पाउडर मिलावटी है, क्योंकि अगर कलर उसमें मिला होगा तभी पानी रंगीन होगा, अगर कलर नहीं मिला होगा, ओरिजिनल कलर होगा उसका, तो वो नहीं छूटेगा। तो इससे आप जांच सकते हो, बहुत ही आसान है, इससे भी जांच की जा सकती है। चलिए तो फिर अब यहाँ पर देख सकते हैं हम, नारियल का तेल में जो खनिज तेल मिलाया जाता है तो उसमें क्या, जो नारियल तेल होता है उसको ठंडा करने पर तो वो जम जाता है, लेकिन जो खनिज तेल है वो ऊपरी सतह पर तैरने लगता है। तो ये आप इससे आप पता लगा सकते हो कि उसमें खनिज तेल मिलाया गया है या फिर नहीं मिलाया गया है। ओके, और ये जो जीरे में जो घास के बीज काले रंग के वो मिला दिए जाते हैं, तो अगर आप उसको हथेलियों के बीच में रगड़ते हो, अगर आपकी हथेली काली हो जाती है तो इसका मतलब है कि जीरा जो है वो मिलावटी है। ओके, चलिए अब ये तो बहुत सारी चीजें हैं इसमें। अब आते हैं हम यहाँ पर, हमें ये हम आपको उस पर टेलीग्राम चैनल पर ये शेयर कर देंगे, तो वहां से आप इसको आसानी से पूरा जो ये टेबल है वहां से आप आसानी से पढ़ सकते हो। ओके, अब हम बात कर लेते हैं यहाँ पर कि जो मिलावट से बचने के उपाय के बारे में, यानी कि जो prevention of food adulteration act है वो उसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं। यहाँ पर मिलावट से बचने के उपाय, किस तरीके से आप मिलावट से बच सकते हो, बचने के चलिए फिर देख लेते हैं। अब देखिए खाद्य अपमिश्रण जो है, जो फूड एडल्ट्रेशन किया जा रहा है, ये तो एक अपराध है। ओके, और इसके लिए prevention of food adulteration act भी बनाया गया है, जो कि आपका 1954 में इसको एस्टैब्लिश किया गया, बनाया गया। और इसके अंतर्गत किसी भी व्यापारी या विक्रेता को अगर वो दोषी पाया जा रहा है तो उसको कम से कम, अगर कोई भी मिलावट करता हुआ पकड़ा जा रहा है तो उसे कम से कम छह महीने सिक्स मंथ की जो है वो कारावास सजा हो सकती है छह महीने की, जिसे कि तीन वर्ष तक बढ़ाया जा सकता है, यानी कि छह महीने की सजा है, ठीक है, और इसे आगे भी तीन साल तक बढ़ाया जा सकता है, फर्दर थ्री ईयर तक इसको बढ़ाया जा सकता है। ओके, इसके अतिरिक्त मानदंड का भी प्रावधान है, यानी कि खाद्य पदार्थों में मानव स्वास्थ्य के लिए चूँकि अहितकर है, कई तरीके से ये लोगों को प्रभावित कर रहा है, डाइजेस्टिव सिस्टम को प्रभावित कर रहा है, लिवर है, यानी कि जो इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट हमारे अंग हैं, लिवर है, किडनी है, ठीक है, हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम है, ये सबको प्रभावित कर रहा है, कैंसर तक होने के चांस हो सकते हैं, तो बहुत ज्यादा हानिकारक है ये। ओके, तो चूँकि ये हमारे लिए अहितकर है और इसकी रोकथाम जो है उसमें उपभोक्ताओं की भूमिका बहुत महत्वपूर्ण होती है। अगर आप अवेयर हो, अगर आपको इस एक्ट के बारे में पता है कि prevention of food adulteration act ये होता क्या है, इसके अंदर क्या-क्या चीजें कही गई हैं, कितने आ, साल की इसमें सजा का प्रावधान है, किस तरीके से आप जो है अपने आप को और दूसरों को भी बचा सकते हो इन चीजों से। ओके, अब जो प्रत्येक उपभोक्ता है, स्पेशली जो गृहिणी है, यानी कि जो लेडीज हैं, जो विमेन हैं, जो कि घर में स्पेशली जो कि उन्हीं की रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है हर एक चीज़ देखने का। ज़्यादातर ये होता है कि जो घर की लेडीज़ होती हैं वही बाहर सामान लेने जा रही हैं, अधिकतर यही होता है। तो जो स्पेशली जो गृहिणियां हैं उनको अपमिश्रण से बचने हेतु जागरूक होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, यानी कि स्पेशली लेडीज़ को, जेंट्स को भी है ज़रूरी क्योंकि वो भी जा रहे हैं। अब देखिए ये तो अलग-अलग है कि किसी आ, किसी घर में सिर्फ जो है मेन है, यानी कि जो आदमी लोग हैं वही जाते हैं बाहर सामान लेने के लिए, तो वहाँ पर उनको अवेयर रहने की ज़रूरत है। लेकिन जहाँ पर सिर्फ गर्ल्स ही मतलब जो लेडीज़ हैं वही पूरा घर संभाल रही हैं, तो वो जाती हैं सामान वगैरह लेने के लिए। तो इसलिए ज़रूरी है कि जो है दोनों का ही अवेयर रहना चाहिए। ओके, अब इसके लिए क्या-क्या चीज़ों पर ध्यान देना है तो वो देख लेते हैं फटाफट। तो सबसे पहले तो सबसे पहला है कि विश्वसनीय दुकान से खरीदारी करें, ट्रस्टेड करना चाहिए हमेशा। ओके, पहला पॉइंट तो ये हो गया, जहाँ पर आपको विश्वास है, जहाँ से आप रेगुलर बेसिस पर ले रहे हो वहाँ से आप लो, क्योंकि वो आपको जानता है, आपके नॉलेज में है, आप पता भी लगा सकते हो उसके बारे में, और वहाँ से आपको चूँकि ट्रस्टेड है तो वो भी आपके साथ में फिलहाल विश्वासघात तो नहीं करेगा। तो इस तरीके से अब वहाँ अगर आपको ट्रस्टेड है, वो आपको जान रहा है, तो वहाँ पर अगर जो आप खाद्य पदार्थ ले रहे हो अगर वो ख़राब भी हो गया है तो वहाँ जाकर आप वापस भी कर सकते हो, उनसे शिकायत भी कर सकते हो, क्योंकि आप उनको जानते हो। तो इसलिए हमेशा जो ट्रस्टेड शॉप है वहीं से लेनी चाहिए। दूसरा है कि अच्छी क्वालिटी की चीज़ें लीजिए, उच्च स्तर की, हाई क्वालिटी की। हमेशा लो क्वालिटी के सामग्री के पीछे नहीं होना चाहिए, क्योंकि अगर लो क्वालिटी है तो क्या होता है, लो क्वालिटी तो उसमें जो खाद्य पदार्थ जिन चीज़ों से वो बना हुआ है वो भी लो क्वालिटी को होगा, ठीक है, और उसमें मिलावट होना पॉसिबल है। इसलिए हमेशा जो है अच्छी क्वालिटी के सामान लेने चाहिए, क्योंकि कभी-कभी क्या होता है कि हम थोड़े से पैसे बचाने के चक्कर में क्या करते हैं, घटिया चीज़ें खरीद लेते हैं, तो ये जो है हमारे लिए हानिकारक हो सकता है। जितना हम उसको पैसे बचा रहे हैं सस्ता सामान खरीदने में, और वो अगर हमारे शरीर को प्रभावित कर देगा, हमारे सिस्टम को, हमारे पार्ट्स को, बॉडी पार्ट्स को, हमारे शरीर को, अगर हमारे हेल्थ को वो प्रभावित कर रहा है, तो उससे ज़्यादा आपका पैसा जो है दवाई पानी में लग जाएगा। तो इस वजह से अच्छी चीज़ें लीजिए, कम लीजिए लेकिन अच्छी चीज़ें लीजिए। और खरीदते समय जब भी आप कोई भी सामान खरीद रहे हो तो जो स्टैंडर्ड, जो भी मानक चिन्ह है, ठीक है, जो कि जैसे कि एफ एस एस ए आई के द्वारा है और बहुत सारे जो अलग-अलग स्टैंडर्ड्स हैं, तो उनको देख करके हमेशा चिन्ह को देख करके सामान खरीदना चाहिए। इससे ये रहेगा कि अगर जो चिन्ह अगर उस पर है, जैसे एफ एस एस ए आई है, जो food standards, food safety and standard authority of India है, अगर उसका उस पर चिन्ह है, ठीक है, जैसे एगमार्क है, अगर उसका चिन्ह है, तो अगर इन सब का चिन्ह है उस पर और उसके बाद में अगर वो खराब निकल जाता है तो आप क्लेम भी कर सकते हो उस पर। वहाँ पर आप जब भी प्रोडक्ट खरीदो तो वहाँ पर ध्यान दीजिएगा, जहाँ पर ये चिन्ह बना होता है वहाँ पर नीचे लिखा होता है कि अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो वहाँ पर कॉन्टैक्ट नंबर दिया होता है, एड्रेस दिया होता है, आप उसके अगेंस्ट में क्लेम भी कर सकते हो अगर कोई भी आपको प्रॉब्लम होती है उस प्रोडक्ट से, ठीक है। तो ये जो है आप उसे कम से कम आप क्लेम तो कर सकते हो, लेकिन जो लोकल प्रोडक्ट्स होंगे उनमें क्या होता है, कोई भी मानक चिन्ह नहीं होता है। तो आप अगर क्लेम भी करोगे, अगर आप जो जिस शॉप से ले रहे हो आप उसको जानते भी नहीं हो तो आप क्लेम करोगे भी तो कहाँ करोगे। तो इस वजह से हमेशा, और जो फिलहाल जहाँ पर जो मानक चिन्ह होते हैं वो कई सारी जगह उनकी टेस्टिंग होती है, बहुत सारी जांचें होती हैं, उसके बाद में जो है उसको मार्केट में उतारा जाता है, ठीक है। उसको चेक कर, कई बार चेकिंग होती है उसकी, इस वजह से जो मानक चिन्ह वाले जो भी प्रोडक्ट होते हैं वो अच्छे होते हैं, तो हमेशा उन्हीं को लेना चाहिए। उसके बाद में पैक बंद वस्तुओं को खरीदना चाहिए। कोशिश करिए जो पैक्ड चीजें हैं उनको खरीदिए।
क्योंकि जो खुली हुई चीजें हैं उनमें क्या होता है, वो आपके लिए हानिकारक हो सकती हैं। खुले भोज्य पदार्थों में क्या होता है, मिलावट की संभावना और अधिक हो जाती है। खुला है प्रोडक्ट तो उसमें वो अपने अकॉर्डिंग कुछ भी मिला सकते हैं, लेकिन अगर पैक्ड चीजें आ रही हैं तो उसमें जो है मिलावट करना थोड़ा सा पॉसिबल नहीं होता है, कम पॉसिबल होता है। ओके, फिर उसके बाद में लेबल की जांच जरूर से जरूर कर लें। लेबल की जांच, ठीक है, तो जब भी आप कोई भी भोज्य पदार्थ खरीद रहे हो तो उस समय लेबल अवश्य देख लें कि उस पर सभी जानकारी दी है या फिर नहीं दी है, क्योंकि जिस भी कंपनी का प्रोडक्ट होता है तो उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है, क्योंकि गवर्नमेंट के द्वारा जो भी कंपनी उसको बना रही है तो जो आपका सारे के सारे लगभग आपके ये जो F S S A I इसी के अंडर में आते हैं। तो ये जब जांच करता है तो इनके द्वारा जो नियम बनाए गए हैं कि हाँ जो भी प्रोडक्ट है उसमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स आप डाल रहे हो, कितना डाल रहे हो आप, ठीक है, उससे क्या हानि हो सकती है, तो हर एक चीज का पूरा डिटेल आपको लेबलिंग में देना होता है। हर एक कंपनी का ये जो है उस अपने प्रोडक्ट पर ये चीजें होनी चाहिए, लेबलिंग पर सारी जानकारी उपलब्ध होनी चाहिए, ये F S S A I कहता है ऐसा। तो फिर जब भी आप कोई भी भोज्य पदार्थ खरीदने जा रहे हो मार्केट से तो उस पर लेबल, लेबल की जांच जरूर कर लो कि उस पर सभी जानकारी दी गई है या फिर नहीं दी गई है। और अगर उस पर डेट भी दी होती है, अगर वो खराब है, डेट ओवर हो चुका है उसका, देन आप जो है उसको नहीं लो, ठीक है, क्योंकि कभी कई बार ऐसा होता है कि हम ध्यान नहीं देते हैं, डेट एक्सपायरी डेट वाले सामान भी लेकर चले आते हैं, तो भी हमारे लिए हानिकारक होता है। अब चूंकि जो विक्रेता है वो तो अपना सामान बेचने की ही कोशिश करेगा, अगर आप ध्यान नहीं दे रहे हो तो वो आपको दे देगा। तो इसलिए हमेशा जो है डेट है और लेबल की जांच बहुत ही अच्छे से कर लेनी चाहिए। इसके बाद में नेक्स्ट आता है कि अगर कोशिश पॉसिबल हो तो खड़े मसालों का यूज करें, क्योंकि जो खड़े मसाले हैं उनमें थोड़ा सा जो है मिलावट करना पॉसिबल नहीं हो पाता है, लेकिन जो पिसे हुए मसाले हैं उनमें आसानी से मिलावट की जा सकती है। तो इसलिए अगर पॉसिबल हो तो खड़े मसालों का उपयोग करें, क्योंकि जो मसाले हैं वो तो हम रेगुलर बेसिस पर यूज़ करते हैं और इनमें मिलावट करने के चांसेस ज़्यादा से ज़्यादा बढ़ जाते हैं और काफ़ी कॉस्टली भी अब तो हो गए हैं। तो इस वजह से अगर आप चाहो तो खड़े मसाले लो और उनको खुद पिसवा करके उनको उपयोग कर सकते हो। उसके बाद में गुणवत्ता के लिए हमेशा सजग रहना चाहिए, अवेयर रहना चाहिए। गुणवत्ता के लिए सजगता, अब जैसे भोज्य पदार्थ में मिलावट की अगर आपको थोड़ी सी भी आशंका लग रही है तो संबंधित जो भी अधिकारी हैं उनको तुरंत सूचित करना चाहिए। और ये तभी पॉसिबल हो सकता है अगर आप जो है क्वालिटी के लिए हमेशा अवेयर रहोगे। हर एक चीज़ आप पूरी तरीके से जांच परख कर अगर आप खरीदते हो और आपको पूरी तरीके से जो पीएफए है उसके बारे में आपको जानकारी है कि आपको किसको कांटेक्ट करना है, किस पर कहाँ क्लेम करना है, तो ये सारी जानकारी अगर आपको है then आप जो है अगर अवेयर हो तो तुरंत ही आप जो है क्लेम कर सकते हो और कंप्लेन जो है कर सकते हो किसी भी प्रोडक्ट के लिए अगर वो खराब निकल जाता है। उसके बाद में है जो भ्रामक विज्ञापन है उनसे हमेशा सतर्क रहना चाहिए, क्योंकि जो विज्ञापन आप तो देखते हो बहुत सारे विज्ञापन आते रहते हैं, दिखाते कुछ हैं, होता फिलहाल कुछ नहीं है, लेकिन अब लेकिन हम जो क्या होता है विज्ञापन ही सबसे अच्छा सा, साधन होता है पब्लिसिटी का। किसी भी प्रोडक्ट को अगर अगर पब्लिसिटी करनी है तो भ्रामक विज्ञापन की सहायता से जो है किया जा सकता है। यानी कि आपको वो विज्ञापन देख करके हमें लगता है कि अरे ये तो प्रोडक्ट बहुत ही अच्छा है, जैसे कि ये सोप है और शैम्पू है, कंडीशनर है स्पेशली, और जो ब्यूटी प्रोडक्ट्स होते हैं उनकी देखते हो आप कितनी सारी जो है आती है। अब तो अब खाने के जो प्रोडक्ट होते हैं उनमें भी बहुत सारे जो है विज्ञापन आ रहे हैं। तो ये बहुत ध्यान देना देखना चाहिए कि कभी किसी वस्तु का विज्ञापन बहुत ही दो कोई भी वस्तु होती है उसका जो विज्ञापन होता है बहुत ही अट्रैक्टिव तरीके से, बहुत ही आकर्षक ढंग से वो प्रस्तुत किया जाता है, क्योंकि उनका एम ही यही है कि अधिक से अधिक बिके। ओके, इसके लिए वो बहुत सारे पैसे भी खर्च करते हैं विज्ञापन के लिए, लेकिन जो पदार्थ की गुणवत्ता है वो जिस तरीके से विज्ञापन होता है वैसी नहीं रहती, ये आपको ध्यान में रखना होगा। इसी वजह से हमेशा जो है अगर आप अवेयर हो तभी आप जो है भ्रामक विज्ञापन से बच सकते हो। ओके, फिर उसके बाद में शुद्धता की पहचान, जो नेक्स्ट पॉइंट है, शुद्धता की पहचान। अब स्पेशली जो गृहिणी है उनको शुद्ध वस्तुओं की पहचान होनी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। जी तथा जो भी खरीदी जाने वाली सामग्री है उनकी क्वालिटी, उनके कलर, उनकी शुद्धता आदि की पूरी जानकारी उन्हें होना चाहिए। यानी कि स्पेशली स्पेशली गृहिणी के लिए कहा जा रहा है क्योंकि वही घर को संभालती है, रिस्पॉन्सिबिलिटी वही उठाती है, तो इसी वजह से स्पेशली यहाँ पर गृहिणी के लिए कहा जा रहा है। लेकिन जहाँ पर आ, जो आदमी लोग हैं, मेन हैं, वो भी जो है सपोर्ट कर रहे हैं, साथ साथ में वो भी काम कर रहे हैं या फिर बाहर सामान खरीदने का काम वही करते हैं कहीं कहीं पर, तो फिर उनको भी इन सब चीज़ों पर ध्यान होना चाहिए। यानी कि उनको भी शुद्धता की पहचान होना चाहिए कि कोई भी प्रोडक्ट है उसकी क्वालिटी कैसी होनी चाहिए, उसका रंग कैसा होना चाहिए, वो किस तरीके से वो शुद्ध कहा जाएगा, तो इसकी पहचान होनी, उसकी पूरी जानकारी होना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है। ओके, फिर इसके बाद में आ जाता है जैसा कि हमने बताया कि ज़्यादातर आप जो है जो आ, मानक प्रमाण चिन्ह वाले हैं उन प्रोडक्ट को खरीदना है, ठीक है। मानक प्रमाण चिन्ह वाले प्रोडक्ट को खरीदना है, चिन्ह को ध्यान देख करके, जैसे कि आपका एगमार्क हो गया, एफपीओ हो गया, आईएसआई हो गया, हॉलमार्क है। हॉलमार्क जैसे कि आपके जो आ, ये होते हैं ना ज्वेलरी होती है उसमें हॉलमार्क होता है, तो वो देखकर भी आप खरीद सकते हो, अदरवाइज आप उनको जो बेवकूफ़ बनाया जा सकता है बहुत ही आसानी से। तो अगर ये जो चिन्ह है वो प्रोडक्ट पर है तभी आप सामान खरीदो, अदरवाइज मत खरीदिए। ओके, इससे भी बचा जा सकता है। इसके बाद में जो हमने भी बहुत सारे परीक्षण ऐसे बताए हैं कि जिन्हें हम अब आसानी से अपने घरों पर कर सकते हैं, तो सामान्य जो परीक्षण है उनकी जानकारी होना भी जरूरी है। आपको अगर पता ही नहीं है कि आप किस तरीके से जांच करोगे, ठीक है, तो इसकी जानकारी भी होना जरूरी है, जो सामान्य परीक्षण जो कि आसानी से घर पर किए जा सकते हैं। तो इस तरीके से गृहिणी को जो मिलावट की जांच है उसको करने के लिए घरेलू स्तर पर परीक्षणों की जानकारी होनी बहुत ज़्यादा जरूरी है। ओके, जैसे कि नकली शहद का पानी में घुल जाना, नकली काली मिर्च का तैरते रहना, ये सारी चीज़ें अगर उसको जानकारी है, जैसे यहाँ पर अभी मैंने लिस्ट में कई सारी चीज़ें आपको बताई हैं कि आप घर पर भी आसानी से उसको टेस्ट कर सकते हो, उसकी जांच कर सकते हो। तो ये अगर जानकारी है, चाहे गृहिणी है या फिर जो मेन है उनको भी है, घर के जो आदमी और दोनों को अगर ये चीज़ जानकारी है, then वो आसानी से परीक्षण करके जांच कर सकते हैं कोई भी पदार्थ मिलावटी है या फिर नहीं है। ओके, तो यहाँ पर ये हो गया हमारा। तो ये हमारा जो फूड एडल्ट्रेशन है उसमें हमने सारी इंपॉर्टेंट चीज़ जो थी वो डिस्कस कर ली है, ठीक है, कि यानी कि आ, बचने के उपाय क्या-क्या हैं और जो है किन किन खाद्य पदार्थों की मिलावट की जाती है, उनसे क्या बीमारी हो रही है, तो ये भी हमने टेबल के माध्यम से डिस्कस कर लिया है। चलिए तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में नए टॉपिक के साथ। और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया है then please like ज़रूर करें, और अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, जिससे कि आपको रेगुलर बेसिस पर, मतलब जब भी <laughs> रेगुलर तो मैं नहीं कह सकती हूँ, लेकिन जब भी मैं वीडियो डालती हूँ then आपको नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको सारे वीडियोस मिल सकें। जो भी आप टीजीटी, पीजीटी या फिर जीआईसी अगर आप तैयारी कर रहे हो, नेट की तैयारी कर रहे हो, सभी में ये इंपॉर्टेंट है, सभी में ये सारी चीज़ें पूछी जाती है जो हम यहाँ पर डिस्कस कर रहे हैं, क्योंकि आपका सब्जेक्ट तो Home Science ही है, तो ये सारी चीज़ें सारे ही जितने भी Home Science के कॉम्पिटिटिव एग्जाम हैं सभी के लिए इंपॉर्टेंट है। तो इन वीडियोस को ज़रूर से ज़रूर देखिए। अगर, अगर आप अभी नए हो तो जितने भी मैंने पुराने वीडियोस डाले हैं वो भी आप देख लो, सारे इंपॉर्टेंट है, आपको हेल्पफुल होंगे आपके लिए, सारे एग्जाम में वो हेल्प करेंगे आपके। ओके, चलिए फिर तो लाइक ज़रूर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें, और इसके साथ साथ में अपने फ्रेंड्स के साथ में, अपने कलीग्स के साथ में, और जो भी आपके आ, हैं, दोस्त हैं जो भी हैं उनके साथ में इसको शेयर ज़रूर करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Okay, thank you so much.